So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं bandhan bank के बारे में। सो गाइस, bandhan bank में अगर आप देखोगे तो आज हमें एक शानदार बढ़त स्टॉक में देखने को मिली है, एक शानदार रिटर्न स्टॉक ने देने स्टार्ट कर दिए हैं। तो गाइस, यहाँ पर bandhan bank में जो हमने पुराने लेवल्स दिए थे उन्हीं लेवल्स के बेसिस पे स्टॉक आगे कंटिन्यू कर रहा है। तो गाइस, यहाँ पर हमारा पहले भी टारगेट 400 से 700 रुपये के अराउंड का हम रख रहे हैं एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे। और जिस तरीके से bandhan bank बढ़ रहा है, हमें लगता है कि स्टॉक शानदार रिटर्न दे सकता है। तो गाइस, साथ ही एक ऐसे शेयर की बात करेंगे जो आपको 210% का डिविडेंड भी देने वाला है। तो गाइस, डिविडेंड स्टॉक भी हम हर वीडियो में देखते हैं, तो इस वीडियो में मैं भी बताने वाला हूँ। तो गाइस, यहाँ पर bandhan bank को लेकर काफ़ी कुछ बातें इस वीडियो में होने वाली है, तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, बात कर रहे हैं bandhan bank limited की। बात करेंगे पहले लेवल्स की। तो लेवल्स हम पहले से ही पॉजिटिव हैं। यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक शानदार तरीके से रिटर्न्स कई टाइम पहले से ही दे रहा था। एक, अ, यहाँ पर अगर देखें तो एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट लेता हुआ ये शेयर ऊपर की ओर जा रहा है। यहाँ पर देखा जाए तो स्टॉक ने पहले इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लिया था और शानदार हाई स्टॉक ने लगाया था। लगभग अगर देखा जाए 330 रुपीज़ के अराउंड का ये टारगेट, अ, इसने अचीव किया था। फिर उसके बाद स्टॉक में गिरावट नजर आई और गिरते से ही स्टॉक ने फिर से एक यहाँ पर सपोर्ट लिया, एक अच्छा हाई लगा। अब प्रीवियस हाई से ये हाई काफ़ी तगड़ा था और उसके बाद स्टॉक फिर से निचले लेवल पे आया, बट यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं। तो गाइज़, यहाँ पर साइडवेज भले ही ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा हो, बट हम एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे इस शेयर में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है और बिल्कुल हमें लगता है कि ये स्टॉक शानदार रिटर्न्स देने वाला है, शानदार रिटर्न्स अचीव करने वाला है। तो गाइस, ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमें इस लेवल के टारगेट भी अचीव होंगे और 400 रुपीज़ के ऊपर के टारगेट भी स्टॉक में अचीव हो गए। तो कैसे, तो आप इस लेवल को समझने की कोशिश करो। पहले हम इस पॉइंट को समझने की कोशिश कर लेते हैं कि इस पर्टिकुलर लेवल तक ये स्टॉक कैसे जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक रेंज यहाँ पर क्रिएट हो रही है। इस रेंज में स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो अपसाइड डाउन मोमेंटम इसी रेंज के अंदर यहाँ पर चल रही है। और वही अगर देखें तो इस पर्टिकुलर लेवल तक स्टॉक ने एक शानदार ब्रेकआउट दिया।
ब्रेकआउट के बाद अगर देखें स्टॉक यहाँ से एक कंटिन्यू एक अच्छी बढ़त बता सकता है, क्योंकि बड़े मोमेंटम्स हमने पहले भी स्टॉक में देखे हैं। आज अगर देखें तो 280 के लेवल से 280 के लेवल से नाइन 295 तक की एक कैंडल बनी है, जो काफ़ी ज़्यादा शानदार है गाइस, काफ़ी ज़्यादा शानदार कैंडल ये बनी है। और यहाँ से स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम शिफ्ट होगा, 340 से तीन सौ पचास रुपये तक का टारगेट इजी तरीके से ये शेयर अचीव कर सकता है। बस आपको थोड़ा वेट करना होगा। डे वन टाइम फ्रेम पर हम बात कर रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो और एक चीज़ मैं अगर आपके साथ शेयर करूँ तो यहाँ पर आपको एक पैटर्न क्रिएट होता हुआ नजर आएगा। इस पर्टिकुलर लेवल पे स्टॉक ने पहले से ही एक सपोर्ट लेके रखा था और यहाँ पर अगर देखें तो एक डबल बॉटम टाइप पैटर्न था, ब्रेकआउट यहाँ पर स्टॉक में मिला था और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने एक शानदार रिटर्न दिए थे। उसके बाद हुआ क्या, स्टॉक ने एक पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लिया। तो गाइस यहाँ पर सपोर्ट ये जो मैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स की बात कर रहा था ये यहाँ पर भी इससे पहले भी ये ले चुका है। यहाँ पर अगर देखें तो एक दो तीन चार पाँच बार ये इस लेवल को टच कर चुका है और यहाँ पर स्टॉक में इस लेवल से रिजेक्शन है, इस लेवल से रिजेक्शन है। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर बड़ा मोमेंटम शिफ्ट होगा, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ से सीधा चार सौ रुपये का टारगेट तो इजी तरीके से अचीव होगा ही होगा, या फिर 400 प्लस ये स्टॉक जाने वाला है। तो गाइस बिल्कुल आपको रेडी रहना है, बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पर मिलेगा। और इस पर्टिकुलर लेवल को भी अगर इस शेयर ने ब्रेक कर दिया है, जो ट्रेंड लाइन आपको दिखाई दे रही है, जो ट्रेड लाइन है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये हम बात कर रहे हैं अभी वन वीक के टाइम फ्रेम पर, अगर हम बात करें वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो इससे भी बड़ा मोमेंटम स्टॉक में आपको देखने को मिलने वाला है। आप यहाँ पर आप देख सकते हो गैस, तो स्टॉक में अगर आप देखोगे तो इस पर्टिकुलर लेवल से एक फॉल देखने को मिला था, फिर स्टॉक ऊपर गया, फिर यहाँ से एक रिजेक्शन लिया। रिजेक्शन लेने के बाद स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट नजर आई। कुछ यहाँ पर अगर देखें तो एक rising wedge type pattern create हुआ और स्टॉक ने एक फॉल यहाँ पर बता दिया। तो गाइस उसके बाद अगर देखें तो स्टॉक इन लेवल्स पे सपोर्ट ले रहा है और यहाँ पर इस लेवल को अगर इसने ब्रेक करता है तो सीधा सात सौ रुपये तक का टारगेट यहाँ पर अचीव होता हुआ आने वाले टाइम में इजी तरीके से आपको दिखने वाला है। सेवन हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड का जो ये टारगेट है वो इजी तरीके से यहाँ पर अचीव हो सकता है। सो गाइस लेवल्स की हमने बात कर ली, अब बात कर लिया अगर bandhan bank लिमिटेड की, तो आज स्टॉक में हुआ क्या, तो दो सौ छियानवे रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे स्टॉक हमें आज क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। पॉजिटिव क्लोजिंग स्टॉक ने दी है शानदार रिटर्न्स के साथ। अगर देखें रिटर्न्स की मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस सोलह रुपये सत्तर पैसे तक का स्टॉक ने एक अच्छा मोमेंटम बताया है। और यहाँ पर अगर देखें तो 5.96% के हिसाब से ये रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। रिटर्न्स की बात करें तो शानदार रिटर्न्स आज इस शेयर ने दिए हैं। पहले भी हमने ऐसे रिटर्न्स देता हुआ इसे देखा है।
ओपन कहाँ हुआ था शेयर, तो ओपन हुआ था दो सौ अस्सी रुपये के लेवल पे। दो सौ सत्तानवे का स्टॉक ने हाई लगा और दो सौ अस्सी रुपये दस पैसे तक का लो लगाया। तो बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक जैसे ही ओपन हुआ इसने अच्छे रिटर्न्स देना स्टार्ट कर दिए। मार्केट कैप के हिसाब से ये शानदार स्टॉक है, एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। Forty seven point sixty three thousand crore का मार्केट कैप है। सो गाइस, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अगर इसके वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम स्टॉक में आज तगड़ा नज़र आया है। अब बाकी दिनों के मुकाबले यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एस्टरडे की मैं बात करूँ तो इकतीस लाख के आसपास की ट्रेड वैल्यू आपको देखने को यहाँ पर मिलेगी। सात लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिलेगा। वन वीक के एवरेज की बात करूँ तो पचपन लाख का ट्रेड वैल्यू और नौ उन्नीस लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। बट आज के दिन की बात करें इन दोनों के कंपैरिजन में तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक करोड़ से भी ज़्यादा की डिलीवरीज आज इस शेयर ने उठाई गई है। पॉजिटिव आंकड़े हैं गाइस, यहाँ पर अगर देखा जाए तो 93 परसेंट लोग स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं, सेवन परसेंट लोग स्टॉक में सेल करने के लिए कह रहे हैं। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं हमारे डिविडेंड बैंक स्टॉक की। तो यहाँ पर उसका नाम है पॉली, यहाँ पर Polyplex corporation limited packaging sector का ये शेयर है। दो हज़ार एक सौ अट्ठावन रुपये पैंसठ पैसे के प्राइस पे ये स्टॉक आज क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। बारह रुपये जीरो पाँच पैसे तक की स्टॉक ने एक अच्छी बढ़त बताई। वही बात करें ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी सिक्स परसेंट के हिसाब से ही ये शेयर बढ़ा है। यहाँ पर बात करें डिविडेंड की तो एक्स डिविडेंड डेट है 22 सितंबर 2022, यानी 22 सितंबर 2022 के पहले अगर आप इसे खरीदते हो तो आपको फाइनल डिविडेंड मिलने वाला है इक्कीस रुपये का, यानी यहाँ पर 210 परसेंट तक का डिविडेंड आपको मिलेगा पर इक्विटी शेयर इक्कीस रुपये। तो गाइस, यहाँ पर डिविडेंड स्टॉक की भी हमने बात की और bandhan bank की भी, तो दोनों ही शेयर्स को लेकर काफ़ी कुछ बातें हो गई हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.